जैसा कि आप सभी जानते हैं बिहार कई अत्यासिक कथाओं का साक्षी रहा है इस राज्य में कई धर्म जातियों कलाओं से परिपून लोगों का ऐसा समावेश है जिसकी मिसाल पृत्वी के हर हिस्से में दी जाती है ऐसा ही है पटना कलम शैली जिसका विकास अंग्रेजों के साशनकाल में हुआ था इस शैली की सुरवाज जब की गई तब राजा महराजा भी इस शैली के दिवाने हुआ करते थे शायद यही वज़ा रही कि राजा अगबर ने अपने उन दोनों कलागारों को समानित भी किय जिन्होंने इस कला को इजाद कर एक ऐसी शैली का नाम दिया जिसे पटना कलम शैली कहा जाता है इस शैली में ब्रस से कलर लगाने की जो कला है उसकी बानगी हमें कहीं भी देखने को मिल जाती है इस शैली से उकेरे गए तश्वीरों के कुछ मतलब होते हैं खास तोर पर शैली से जुड़ी उन तस्वीरों को इस शैली के माध्यम से दिखाया जाता है जो लोगों की कलपना से परे होता है या फिर जिन लोगों ने इसका साक्षतकार नहीं किया हो पटना कलम या इंडो ब्रिटिश शैली का विकास भारत की लगू चित्रकला शैली और ब्रिटि कला शैली थी जिसने आम लोगों उनकी जिन्दगी को कैनवास पर जगा दी वाटर कलर पर आधारित इस शैली की शुरुवात करीब 1760 के आसपास मुगल दरबार और ब्रिटिस दरबार में होती है मुगल बादशा अकबर के दरबार के दो कलाकारों नुहर और मनुहर ने इसके शुरुवात की थी बाद में उनके सिश्य पटना म्याका इस शैली में कई प्रयोग किये और आम लोगों की जीवन शैली पर कलाकरीतियां बनाए इस शैली का तेजी से विकास हुआ और चारो और इसकी प्रशित्दी फैल गई मद्य अठारवी स्थापदी में चित्रकला के तीन स्कूल थे मुगल एगलो इंडियन और पहाडी लेकिन पटना कलम ने इन सब के बीच तेजी से जगा बना ली यह शैली बाद में इंडो प्रिटिश शैली के नाम से भी जाने जाएन लगी मुगल समराईज के पतन की अवस्था में शाही दर्बार में खलाकारों को प्रश्य नहीं मिल पाता था इसकारे इनका पलायन अन्य छेत्रों में होने लगा था इसक्रम में 1760 के लगभग पलाई चित्रकार ततकाली नाजधानी पाठली पुत्र वापस आ गए इन पलाई चित्रकारों ने राजधानी के लोधी कटरा, मुगल पुरा, दिवान महला, मजरहट्था तथा नित्यानंद का कुवा चेत्र में कुछ अन्य चित्रकारों ने आरा तथा दानापुर में बसकर चित्रकला के चेत्रीय रूप को विक्सित किया ये चित्रकला शैली ही पटना कलम या पटना शैली कही जाती है पटना कलम के चित्र लगू चित्रों की श्रेणी में आते हैं जिने अधिकतर कागज और कहीं कहीं हाथी दाद पर बनाया गया है सामाने ता इस सैली में चित्रकारों ने व्यक्ति विशेश परवतेवार उत्सोत था जीव जन्तों को बहत्तो दिया है इस सैली में ब्रस सेही तस्वीर पटना कलम बनाने और रंगने का काम किया गया है अधिकांस तक गहरे भूरे गहरे लाल हलका पीला और गहरे नीले रंगु का प्रयोग किया गया है इस सैली के प्रमुक चित्रकार सेवकराम हुलास लाल जैराम शिवदयाल लाल आदी है चुकि इस सेलीब के अधिकांज चित्रकार पुरुष है इसलिए इसे पुर्षो की चित्र सेली भी कहा जाता है मुगलतौर काल पटना में हाती दान्त की चित्रकारी फली फूली और काफी विक्यात हुई लाल चंद्र और गोपाल चंद्र इसके दो प्रशिद्द चित्रकार थे जिने पनारस के महराजा इश्वरिये नरायन सिंग ने अपने यहां जगा दी थी पटना में इसके महराथ ही थे दल्लूलाल पटना शैली में इन सब का युगदान उलेखनी है बिटिसकाल के अंत तक यह शैली भी लगभग अंत के करीब पहुंच चुकी थी श्यामला नंद और रादे मोहन प्रशाद इस शैली के एक अलाकार थे रादे मोहन प्रशाद ने ही बाद में पटना आर्ट कॉलेज की नीव रखी थी जो कई दर्शकों से देश में कला दीद्यों का एक प्रमुख केंद्र है इश्वरी प्रशाद सर्मा भारत में पटना कलम शैली के अंतिम चितरकार थे करीब डेर दर्शक पहले उनका देहान थो गया था उनके साथ ही पटना कलम शैली भी खत्म हो गई थी उनकी 50 से ज़्यादा कलाकृतियां आर्ट देखी जा सकती है